बिहार प्रदेश मुखिया संघ ने शुक्रवार को पटना स्थित दरोगा राय पथ में एक अहम बैठक का आयोजन किया। बैठक का मुख्य उद्देश्य संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में प्राप्त अधिकारों का सरकार द्वारा लगातार कटौती था। बैठक में सर्वसम्मति से अपनी 19 सूत्री मांगों पर आंदोलन तेज करने का निर्णय लिया गया। इसके तहत गांधी जयंती पर 2 अक्टूबर को तय सरकारी कार्यक्रमों का ग्राम सभा से बहिष्कार के बाद केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह, बिहार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार एवं पंचायती राज मंत्री मुरारी प्रसाद गौतम के आवास का घेराव का भी निर्णय लिया गया। दरोगा राय पथ में हुई उच्च स्तरीय बैठक में निर्णय लिया गया कि सरकार ने नहीं मानी तो गांधी मैदान में महापंचायत होगी। संघ के प्रदेश अध्यक्ष mithilesh kumar rai ने कहा कि प्रथम चरण में प्रखंड व जिला मुख्यालय पर धरना प्रदर्शन और सरकारी कार्यों का बहिष्कार किया गया। इसके बाद सभी दलों के नेताओं, विधायकों एवं विधान पार्षदों को ज्ञापन सौंपकर मांगों के प्रति समर्थन मांगा गया। उन्होंने बताया कि हमारी मांगे का पंचायत सदस्य, पंचायत समिति, प्रखंड प्रमुख, सरपंच एवं ग्राम कचहरी पंचों का भी समर्थन मिल रहा है। पूरे राज्य के पंचायती राज संस्थाओं में कामकाज ठप है। इसके बावजूद सरकार हठधर्मिता का रुख अख्तियार किए हुए हैं। उच्च स्तरीय बैठक में बिहार के तमाम जिले से मुखिया ने हिस्सा लिया। जिले की, राज्य की और देश विदेश की विशेष समाचार के लिए आप ABM LIVE को फॉलो करें।
हम लोगों का 19 सूत्री मांग है और उस मांगों को लेकर के लगातार हम लोग सरकार को ज्ञापन दे रहे थे और राज्य सरकार को, केंद्र सरकार से भी जो समस्याएँ थी उस पर भी हम लोग दे रहे थे। लेकिन ग्राम पंचायत का जो संविधान तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, इसमें हम लोगों को महत्व दिया गया था कि लोकसभा, विधानसभा और ग्राम सभा। ग्राम सभा ही ऐसी संस्था है जो ग्राम स्वराज का सपना महात्मा गांधी जी का था कि जिसके माध्यम से हम लोग ग्राम सभा में आम जनता अपनी योजनाओं को खुद चयन कर सकती है। सबसे महत्वपूर्ण सभा ग्राम सभा है। संविधान में हम लोगों का अधिकार ग्राम सभा को दिया गया, लेकिन ग्राम सभा के ही महत्व को दरकिनार करके और लगातार योजनाएँ पंचायती राज विभाग, ग्रामीण विकास और भारत सरकार के अन्य संस्थाओं के द्वारा लगातार जो थोपा जा रहा है, तो हम सुझाव सरकार का मान सकते हैं, लेकिन ग्राम सभा आदेश सरकार का नहीं मान सकती है। और ग्राम सभा के जो पर जो लगातार कुठाराघात किया जा रहा है, ग्राम पंचायत प्रतिनिधियों की सुरक्षा का मामला है, सुरक्षित जहां महसूस करें उनको हथियार का लाइसेंस नहीं मिल रहा है। कई योजनाएँ हैं, सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का मामला है जो कि 3 साल से अटका हुआ है।